bhagat singh बोला करते थे, इस कदर वाकिफ़ है मेरी कलम मेरे जज्बातों से कि मैं इश्क लिखना चाहता हूँ पर इनकलाब लिख जाता हूँ। ऐसे ऐसे किस्से bhagat singh से अनेक जुड़े हुए हैं। जी हाँ, आप देख रहे हैं कि आज अठारह सितंबर, अट्ठाईस सितंबर है ना, अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ दो हज़ार तेईस, हालांकि उन्नीस सौ सात में इनका जन्म हुआ था, तो आज ही के दिन में उनका जयंती मनाया जाता है। ये जयंती है जन्मदिन वाला। तो अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सात ईस्वी को प-, अम, पंजाब, हालांकि इस समय देखोगे तो पूरी तरह से पाकिस्तान में चला गया है, पंजाब प्रांत में ब्रिटिश भारत, उस समय ब्रिटिश का मतलब ब्रिटेन का हुकूमत भारत पर चल रहा था, उस समय इनका जन्म हुआ था। इनके माता पिता का नाम बहुत सराहनीय है। इनके माता पिता माता का नाम था विद्यावती और पिता का नाम था किशन सिंह। किशन सिंह संधू पिता थे। और इनका जन्म बता दूं अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सात ईस्वी के। हम आज के डेट में ये बताने वाले हैं बाबू, जो आपके दसवीं क्लास और बारहवीं क्लास में कहीं ना कहीं इनसे घटना जुड़ कर बाबू दो नंबर या एक नंबर या क्वेश्चन बन जाता है। यही आज जयंती के बारे में भी जान जाओगे और दूसरा बात की इनसे जो भी क्वेश्चन पूछेगा वो भी जान जाओगे। और bhagat singh हमारे चहेता हैं, मतलब सभी के दिलों पर राज करते हैं। इनके जैसे शहीद आजम कहे जाने वाले हैं। इनका एक उपाधि होता है, उपाधि का मतलब अन्य नाम, इन्हें किस नाम से जाना जाता है तो आप बताओगे शहीद आजम, सहिद ए आजम इनको कहा जाता है। वर्तमान में इनका जन्म देखोगे वर्तमान समय में कहाँ है, तो वर्तमान के फैसलाबाद एगो जिला है पाकिस्तान का, उसी जिला में इनका किस ज़माना में घर हुआ करता था। आज वो पश्चिम कहाँ बोलोगे पाकिस्तान में चला गया है, लेकिन उस समय भारत पाकिस्तान एक में था ना। मृत्यु का इनका कारण देखो तो मृत्यु, हालांकि इनके बीच में बहुत ऐसे घटना घटा है, आगे हम बता रहे हैं। मृत्यु हुआ था तेईस मार्च, तेईस मार्च कब बाबू? तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी, तेईस वर्ष की उम्र में। वाह, तेईस वर्ष की उम्र में इतना कारनामा कर बैठे कि दुनिया इनको याद करती है। तेईस वर्ष, जी हाँ, तेईस वर्ष कोई जा, इनके लिए तेईस वर्ष बहुत ही सराहनीय वाला काम था। तेईस वर्ष में वो काम कर दिए जो अन्य कोई इंसान तेईस वर्ष में नहीं कर पाता है। मृत्यु का कारण था फांसी देकर फांसी देना। और समा इनका स्मारक बनाया गया। स्मारक मतलब जब ये मर गए, इनका देहांत हो गया, ये फांसी के फंदे पर जब फांसी इनको दे दिया गया तो उसके बाद इनका नाम स्मारक बनाया गया। स्मारक कहाँ है? पंजाब वाला क्षेत्र में है। इस स्मारक नाम है हुसैनी वाला राष्ट्रीय शहीद स्मारक। यदि पूछा जाए इनके स्मारक नाम क्या है, bhagat singh के स्मारक का नाम क्या है, तो क्या बताओगे? हुसैनी वाला राष्ट्रीय शहीद स्मारक। इसके बाद देखो इनके समय में जुड़ा हुआ बहुत ऐसी घटना पहले पूरा देख लो। अन्य नाम शहीद आजम कहा जाता है। गठन यहाँ संगठन, इन्होंने दो गो संगठन बनाया, हालांकि ऐसे ऐसे अनेकों संगठन बनाया, लेकिन दो गो संगठन इतना ना ज़्यादा कारगर होता है जो इतिहास के पन्नों में सबसे ज़्यादा फेमस होता है और यही परीक्षा में पूछा जाता है। पूछा जाएगा bhagat singh के संगठन का नाम बताइए, नौजवान भारत सभा, और दूसरा था एच एस आर एस, मतलब इसे कहते हैं हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन। इस संगठन के नाम है। इस संगठन के तहत ये बताया गया था कि हमारे भारत के जितने क्रांतिकारी नेता हैं जो गरम दल के थे, गरम दल नरम दल की बात मत बताना, गरम दल के थे, वो सभी गरम दल के नेता इसमें भाग लिए थे और बंदूक बंदूक बनाते थे, बम बनाते थे और अंग्रेज़ों को मारने का प्रयास करते थे। अंग्रेज़ों से हमेशा युद्ध करने का प्रयास करते थे, अंग्रेज़ों को यहाँ से भगाना चाहते थे, देश को आज़ादी दिलाने चा-, दिलाना चाहते थे। बहुत मेहनत किया, बहुत संघर्ष किया। और भी देखोगे आंदोलन का नाम था भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में इन लोगों के द्वारा ये सब काम किया जा रहा था। आपराधिक मुकदमा चलाया गया था। देखो, अम, एगो सैंडर्स नामक व्यक्ति था, सैंडर्स नामक व्यक्ति, उन्हीं को सैंडर्स नामक व्यक्ति को मार देने के आरोप में इन्हें फांसी के फंदे पर लटकाया गया था। और चैन सिंह की हत्या, दो गो आदमी की हत्या किए थे सैंडर्स और चैन सिंह। इन्हीं हत्या के कारण bhagat singh को फांसी के फंदे पर लटकाना पड़ा, इन्हीं दोनों हत्या के कारण। और गांधी जी यदि चाहते कि bhagat singh को हम बचा लें तो शायद बचा सकते थे, लेकिन गांधी जी की कुछ अपनी मजबूरियाँ थी। अभिभावक, इनके माता पिता तो नाम समझ रहे हो। यहाँ देखो क्वेश्चन यहाँ से ये पूछेगा आपसे कि क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, थोड़ा और जानते हैं, थोड़ा और आगे बढ़ो। यहाँ देखो मोदी जी को तो देख रहे हो, यहाँ क्या है, यहीं उनका स्मारक है। देखो कितना सुंदर है स्मारक, बहुत अच्छा है ये स्मारक, बहुत लाजवाब है स्मारक, आप देख सकते हैं। उतना फ्रेश तो नहीं दिख रहा है लेकिन फिर भी, और इसे छोटा नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं बाबू, इसी के बारे में थोड़ा चर्चा करते हैं। यहाँ कर देते हैं हम सेव, ओके। इसके बाद हम देखो इस स्मारक को देखो, देखना चाहोगे यदि मान लो घूमने फिरने का इच्छा कर रहा है तो कहाँ जाना पड़ेगा, हमें जाना पड़ेगा सीधे पंजाब क्षेत्र में जाना पड़ेगा, तब ये देखने को मिलेगा। और इससे देखो इनसे जुड़े कुछ कहानी बताते हैं। सबसे पहले याद रखना है, इनके द्वारा जो घटना घटाया गया था, घटना घटा था वो जलियांवाला बाग हत्याकांड में घटा था। जलियांवाला बाग हत्याकांड ये अपनी आंखों से देख रहे थे कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कितना बेरहमी से लोगों को मारा गया था। यहाँ आप यहाँ से बाबू क्या देखोगे, फोटो देख सकते हो, फोटो देख सकते हो, यहाँ फोटो यहाँ लगा हुआ है, यहाँ फोटो देख सकते हो, मार है क्या, यही वो फोटो है जलियांवाला बाग हत्याकांड, जिसमें आप देख सकते हो बाबू जनरल डायर के द्वारा निहत्थे लोगों पर, ये सब के सब निहत्थे लोग थे। निहत्थे लोग का मतलब होता है इन लोगों के पास, ये हमारे भारत के क्रांतिकारी थे एकदम, ये आंदोलन नहीं करना चाहते थे, केवल बैठे हुए थे मांग को लेकर कि इनके आदमी को, दो आदमी को पकड़ा गया था, इनके क्रांतिकारी नेताओं को क्या कर लिया गया था, अंग्रेजों के द्वारा पकड़ लिया गया था। इन्हीं क्रांतिकारी नेताओं को छुड़ाने के लिए यहाँ बैठे हुए थे अनशन पर, लेकिन इन के दो ऊपर क्या किया गया, जनरल डायर के द्वारा इन लोगों पर, निहत्थे लोगों पर गोलियां चलाना शुरू कर दिया गया था। अब यहाँ से देखोगे जब निहत्थे लोगों पर गोलियां चलाना जैसे शुरू होता है ना, तो यहाँ के लोग अपना जान बचाने के लिए बहुत लोग, कोई इधर भाग रहा था, कोई इधर भाग रहा था, और निकलने का, जलियांवाला बाग एक बगीचा है जिसमें निकलने के लिए केवल एक ही द्वार थी, और उससे पार करके कोई भाग रहा था, कोई उठ उसे टॉप कर भाग रहा था। रास्ते में एक बहुत बड़का कुआं था, कितना लोग कुआं में टूट मतलब नीचे लुका गया, छिप गया। इसमें कितना लोग अपने जान बचाने के लिए इस कुआं में कूद गए। अब बताओ जो नीचे कूदा होगा उसके ऊपर और कूद रहे हैं सब, तो जो निचवा होगा उससे कितना उसका हड्डियाँ टूट जाता होगा ना। तो ऐसे ऐसे बहुत ज़्यादा कारनामा अंग्रेजों के द्वारा किया गया, एक घटिया घटिया कारनामा। जब इन लोगों को देखा, इन लोगों को जब bhagat singh bhagat singh देखे कि हमारे आंखों के सामने कितना ज़्यादा भारतीय भारतीय स्वतंत्रता सेनानी, भारतीय लोगों को मारा जा रहा है अंग्रेज़ों के द्वारा, तो इस प्रकार वो कसम खाते हैं कि हम जब भी आज़ाद, जब भी हम नौजवान होंगे, हम अपने समय पर आएंगे ना, तो अंग्रेज़ों के यहाँ ज़रूर बदला लेंगे, इन सभी का बदला अवश्य लेंगे। यहाँ से उनके दिल में ना कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों के प्रति खौफ पैदा हो जाता है और हमेशा अंग्रेज़ों को यहाँ से भगाने के लिए तत्पर प्रयास करते हैं, हमेशा प्रयास करते रहते हैं। तो bhagat singh ऐसा ही bhagat singh नहीं कहलाते हैं। तो बदला लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, किसी भी चीज़ का क्षेत्र में, किसी भी चीज़ में यदि बात करना चाहते हो बदला लेना ज़रूरी होता है। हम उनसे जुड़े हुए कुछ और बात बताते हैं बाबू, एक काम करो। bhagat singh के और यदि गहराई की बात किया जाए तो bhagat singh के जीवन से जुड़े बहुत ऐसे घटना है जो बताने लगे तो बहुत ज़्यादा टाइम के अभाव पड़ जाएगा। देखो एक बात बता रहे हैं, बहुत लड़का कहता है कि bhagat singh शादी क्यों नहीं किए। शादी देखो, शादी करना दूर की बात है, bhagat singh पहली बात कि शादी करना ही नहीं चाहते थे। इनका मानना ये था कि हम गुलाम देश के नागरिक हैं, गुलाम देश में यदि शादी करेंगे तो दुल्हन भी गुलाम ही रहेगी, क्योंकि हम दुल्हन गुलाम रखना नहीं चाहते हैं, वो हम, वो हमेशा स्वतंत्र होना चाहती है, स्वतंत्र रखना चाहते हैं। तो इस बात को लेकर इनका विचार थोड़ा अलग एकदम अपर लेवल का था। ये पहली बात कि शादी नहीं करना चाहते थे। इनके माता पिता चाहते थे कि शादी करा दे bhagat singh का, लेकिन ये bhagat singh शादी करना नहीं चाहते थे। जिस दिन bhagat singh का देखने वाले लोग आए थे, मतलब लड़की वाले आ रहे थे, तो bhagat singh अपना घर द्वार छोड़कर भाग गए। देखो आज के लड़का एकदम खोजे तरह कब हो जाओ जल्दी से उन्हें मिले, लेकिन bhagat singh हमारे वैसे नहीं।